नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर तो आज हम बात करेंगे डियलेट एकजाम 2022 लेटेश्ट अपडेट के बारे में तो आज हमारी तारीक हो चुकी है 25 मई 2022 की बड़ी अपडेट में सबसे पहले बात करेंगे आज की ब्रेकिंग तो पहले दोस्तों वो आदेश हम आपके सामने रख देते हैं ठीक है तो मतलब यह मान के चलिए जून से हमारी कॉपियां चेक होनी सुरू हो जाएगी और देखे जो हमारा रिजल्ट है वो जुलाई तक हर आलत में आ जाना चाहिए एक और दोस्तों बड़ी खबर देखे कि सीटेट को लेकर एक बड़ी खबर आ रहे थी कि वह सीटेट का यह आ रहा है नोटिफिकेशन आ गया ऐसे वैसे तो यह दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो सीटेट को लेकर फेक बाते चल ले थी सोसल मीडिया पर अब वो क्लियर हो चुकी है बाकि जो भी अपडेट ताकि आपके मन में कोई confusion न रहे और देखिए डेलेट प्रथम दोती है तरती है चतुर्थ समिष्टर रिजल्ट तो जो बच्चे भी फर्च टाइम पेपर दिये हैं प्रथम समिष्टर में उनको एक बात पता होनी चाहिए कि अगर गलती तो तीन विसे में फेल हो जाते ह पेपर मतलब सारी विशे के पेपर फिर से देना पड़ेगा ठीक संस्टर बैक कहा जाएगा और आपको फिर प्र आठ के 8 विस्टयों का पेपर देना पड़ेगा लेकिन जिन बच्चो की पैल deficit में या दो विसे में लगती है उन बच्चों के लिए कोई दिक्कत नहीं वह तो अगले semester में मतलब second semester में चले जाएंगे बाकी आगे चलकर जब back paper होगा प्रतम semester का तो वो paper देखे अपना back clear कल देंगे तो DL8 के चाहतर इस scholarship के इंतजार में तो scholarship अगर आपने status डाउनलोड नहीं किया है तो comment box हम link दे देंगे जहांते आपको अपने scholarship का status सीटेट का notification यूपीटेट की दोस्तो court update जी आँ दोस्तो यूपीटेट की court update देखना है इसलिए जरूरी बीटीसी और बीटीसी और बीटीसी कर रहे हैं या डीलेट कर रहे हैं वर्सेस दोस्तों हमारा बीट का मामला चल रहा है अगर बीट के चाहतरों को प्रास्मिक ज्यादा आसान होने वाली है तो इस अपडेट को भी जरा देखेंगे जुलाई सत्र के लिए 30 जून तक करें दुबारा पंजी करण इगनू से अपडेट निकल करा रहे हैं नई दिल्ली से पूरी अपडेट है कि इंद्रा गांधी नेसनल ओपन युनिवर्सिटी उमीद वार 30 जून तक दुबारा रजिटेशन कर सकते हैं इसनातक इसनाकोत्तर प्रोग्राम के सभी जात्रों को पंजी करण करना अनिवार हैं इगनू में दुबारा जुलाई सत्र में दाकले के लिए ऑनलाइन आवेदन समर्थ पोर्टल पर लॉगिन करके रजिटेशन करना होगा विस विद्याले प्रसासन मताबिक इगनू में इसनातक और इसनाकोत्तर प्रोग्राम में विभिन डिग्री प्रोग्राम में अगले समेश्टर में दाकले के सभी छात्रों को दोबारा रजिटेशन करना अनिवारि होता है इसलिए विस विद्याले में पहले से विबिन डिग्री ट्रोग्राम की पढ़ाई कर रहे चात्र दोबारा रेश्टेशन ती जुन तक कर लें तो यह दोस्तो बड़ी खबार है जो कि मैं आपके सामने रख रहे हैं इगनू की अपडेट आ गई डिएलेट कॉपियों की दोस्तो अपडेट जो यह थी नोटिस थोड़ा के लिए नहीं दिख रहा लेकिन चलिए कॉपिय आपकी चेक होने वाली है उसके लिए आप लोग तयार हो जाएए हाँ एक बात और आपको बताना चाहेंगे इस समय आप लोग दलालों से साउधान रहेगा देखे भाईया जैसे कॉपी चेक होती है तो दलालों कभी ग्रूप एक्टिव हो जाता और आपसे अलग अलग पैसों की डिमांड की जा सकती है कि आप 10,000 रपे दीजे आप 15,000 र पैसे वाला जो मामला होता है पैसे उनको देना चे जिनको लगता भई यह हमारा एक ही नमर का साही हो क्या रहा है या 11 नमर तक आपने देखने को सामने आती काट के वही बात होती है न तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं सुपर टेट के लेकर कि अब आगे क्या-क्या करना है और कैसे पढ़ाई आप लोग को करनी है तो गाइस फर्स समेश्टर का मारा पेपर कंप्लीट हो गया और थर्ड समेश्टर का जिया दोस्तों ज्यादा ब हो जा और कोई बैक ना बचियो तब मान लिया जागा कि आपका डिलेट कंप्लीट है उसके बाद देखिए सुपर टेट में अगर आप चाहते आवेदन का मौका मिले तो उससे पहले आपका टीटी क्लियर होना जरूरी है टेट का मतलब यूपी टेट हो या सी टेट इन द स्यारी आपकी बहतर होनी चाहिए ताकि आपका रिजल्ट भी बढ़िया वाला आए टेट सुपर टेट आपने देख लिया अब देखिए दोस्तों बात होगी सीटेट को लेकर कि सीटेट जूलाई का पेपर ऑनलाइन माध्यम से होगा यो ऑफलाइन माध्यम से होगा ठीक कल बीएट बाहर हो जाता जैसा मामला कोर्ट में चल रहा है अगर बीएट को प्रास्मिक सिच्चक भरती से बाहर कर दिया गया तो फिर डियलेट के अच्छे दिन आ जाएंगे जिया दोस्तों डियलेट में मतलब फिर से एक बार एडमिसन की कताल लग जाएगी लाइन अब कुछ दिन पहले जूनियर में वेकंसी आई थी आपने देखाऊगा जूनियर में कितने पदों पर थी टोटल 1894 पत्ते जिन में से 1504 साहिक अध्यापक के पत्ते मतलब जो बच्चे जूनियर जिसे अगर आप टेट का पेपर देते तो टेट में क्या होता पेपर वन लुट को में अधर यहाँ पर दोनों बच्चों को मोका मिला तो नवकरी पाना असानीकि मूस्कल या बात आप अछे से समझ रहे होंगे खीक है तो वही बात कहा है कि इसलिए B8 के बच्चे भी ज्यादा रुजान नहीं लेंगे B8 में जब उनको पता चल जाएगा कि B8 को प्रात्मिक सिच्चक भरती से बाहर कर दिया गया और B8 में ताबर तोड एडमिशन भी इसलिए हो रहते हैं क्योंकि देखें प्रात्मिक सिच्चक भरती के साथ साथ उन बच्चों को मौका मिला था TGT में LTE में तो ये वेकेंसी है DL8 के चात्रों के हाथ से निकल जाती लेकिन आपको पताता है TGT में अगर आप वेकेंसी निकालेंगे सब्जेक्ट वाइस वेकेंसी रहती और ज्यादा पदों पर वेकेंसी नहीं आती तो बच्चे कन्फूजन में रहते हैं तो ये सब मामले हैं इन सब को जरा ध्यान रखिए और जो भी अपडेट 2022 के आएगी वो अपडेट हम आप तक पहुचाएंगे जुलाई में एड्मिसन के पूरे आसार है डिलेट 2022 के लिए ठीक हैं बाकी जो भी अलगस अपडेट हैगी वो पी अपडेट आप तक पहुचा आती रहती है तो ठीक है और नए सिच्चक भरती अभी थोड़ा लेट से आगी तो बैतर होगा कि जिन बच्चों की बैख है डिलेट में जब तक आपका रिजल्ट नहीं आज जाता तब तक आप नए सिच्चक भरती के लिए इलिजबल नहीं है तो रिजल्ट आना आपका जरूरी है बाकी परिच्छा के तैयारी अच्छे से करिए ठीक हैं, तो 25 मही आज हमारी तारीक है, बाकी अगर कोई जानकारी चीए हो डेलेट एडमिसन 2022 के बारे में तो अपडेट हम आप तक पहुचाते रहेंगे ठीक है, तैयारी अच्छे रखिएगा और बाकी दलालों से फ्राउड लोगों से साउधान रहेगा ने तो फिर आपके पैसे डूब सकते हैं बाद में कहेंगे, सर हमारा पैसा चला गए, हम पास नहीं हो हम फेल हो गए हैं, तो यह सब बाते रहती हैं, ठीक है बाकी जो भी देखिया अलग से अप्डेट आईए, अप्डेट हम आप तक पहुचाएंगे वाट्सप नमर हमारा आपके पास होगा कोई जानकारी चीए तो वाट्सप परिएगा मिलते हैं, एक और वीडियो में, तब तक के लिए इस्टे कनेक्टेट हैं, वाट्सप नमर फिर से आपको दे देते हैं 8738079216 8738079216 ठीक है, आप इस पर वाट्सप करिएगा, कॉल मत करिएगा, कॉल लगेगी भी नहीं तो ठीक है, वाट्सप पर मैसेज करिएगा, चलिए मिलते हैं, एक और वीडियो में, तब तक के लिए इस्टे कनेक्टेट, हैवन है इस्टे